आज है 16 दिसंबर 2023, दिन शनिवार। Welcome back to clean news UP. चलिए देखते हैं uttar pradesh की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। UP Polytechnic प्रवेश के लिए 1 जनवरी से कर सकेंगे आवेदन। राजधानी सहित प्रदेश के पॉलिटेक्निक संस्थानों में प्रवेश के लिए प्रस्तावित तिथि जारी कर दी गई। संयुक्त प्रवेश परीक्षा परिषद की ओर से पॉलिटेक्निक में प्रवेश के लिए 1 जनवरी से ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू होगी, जबकि 16 मार्च से प्रवेश परीक्षा आयोजित की जाएगी। प्राविधिक शिक्षा विभाग ने इस संबंध में प्रस्तावित तिथियां जारी की हैं। राम मंदिर के पास बनेगा एक बड़ा अस्पताल। श्री राम जन्मभूमि मंदिर के निर्माण के बाद यहां पहुंचने वाले लाखों राम भक्तों की सेहत का भी खास ख्याल रखा जाएगा। इसके लिए मंदिर के निकट ही 500 बेड का एक बड़ा अस्पताल बनाने की तैयारी चल रही है। जानकारी के अनुसार मुख्यमंत्री योगी ने श्री राम मंदिर के निकट एक सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल बनाने के निर्देश दिए हैं। अस्पताल में सभी आधुनिक सुविधाएं होंगी। Aligarh में रोजगार मेला 19 दिसंबर को 15 कंपनी करेंगी 1100 पदों पर चयन। क्षेत्रीय सेवा योजन कार्यालय, राजकीय आईटीआई, कौशल विकास मिशन और आईआईएमटी कॉलेज रोजगार मेले का आयोजन। पंचशील कॉलोनी स्थित आईआईएमटी कॉलेज में 19 दिसंबर को प्रातः 10 बजे से होगा। मेले में 15 कंपनी लगभग 1100 रिक्त पदों पर चयन कर वहीं पर ऑफर लेटर देंगी। अप्रैल से बिल माफी वसूली अक्टूबर तक की जमा करने को लेकर उपकेंद्रों पर हो रही नोकझोंक। अप्रैल से किसानों के बिजली बिल माफी की घोषणा की गई, जबकि वसूली अक्टूबर तक की हो रही है। इसको लेकर किसान व बिल जमा करने में लगे कर्मचारियों के बीच उपकेंद्रों पर नोकझोंक हो रही है। वहीं विभागीय अफसर इसके पीछे तकनीकी गड़बड़ी का हवाला दे रहे हैं। यूपी के शहर को मिलेगी Vande Bharat Express की सौगात, पीएम मोदी दिखाएंगे झंडी। केंद्र सरकार से uttar pradesh को एक और Vande Bharat Express मिलने वाली है। अयोध्या के बाद अब प्रयागराज को Vande Bharat Express की सौगात मिलने जा रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आगामी 18 दिसंबर को वाराणसी से Vande Bharat Express ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर रवाना करेंगे। वाराणसी नई दिल्ली के बीच चलने वाली Vande Bharat Express अब प्रयागराज के रास्ते संचालित होगी। 30 जिलों के BSA को नोटिस जारी, मांगा गया स्पष्टीकरण, कार्रवाई की चेतावनी। परिषदीय स्कूल्स के कायाकल्प में रुचि न लेने वाले 30 जिलों के बेसिक शिक्षा अधिकारियों को नोटिस जारी कर उनसे स्पष्टीकरण मांगा गया। इसमें से आगरा, बलिया, संभल में तो खाते में धनराशि तक नहीं आ सकी। विद्यालय प्रबंधन समिति के खाते में धनराशि ट्रांसफर करने के लिए जिला परियोजना समिति से अनुमोदन तक नहीं प्राप्त हुआ। शराब की दुकानों के पास तैनात रहेंगे पुलिसकर्मी, सख्ती शुरू। मेरठ जिले के पल्लापुरम क्षेत्र में शराब की दुकानों के पास शराब पीने वाले लोगों के खिलाफ पुलिस ने सख्ती दिखाना शुरू कर दिया। अब शराब की दुकानों के पास पुलिसकर्मी तैनात रहेंगे, जिससे किसी भी प्रकार की अराजकता को रोका जा सके। पल्लापुरम व्यापार संघ के द्वारा थानाध्यक्ष पल्लापुरम से शराब की दुकानों को लेकर शिकायत दर्ज कराई।
योगी सरकार देगी बारह दशमलव तीन पांच लाख फ्री स्मार्टफोन, जानिए कब तक मिलेगा। स्वामी विवेकानंद युवा सशक्तिकरण योजना के तहत योगी सरकार मार्च तक बारह दशमलव तीन पांच लाख से ज्यादा स्मार्टफोन युवाओं को बांट देगी। ये स्मार्टफोन उन्हें निःशुल्क दिए जा रहे हैं। स्मार्टफोन आपूर्ति करने वाली चार कंपनी से कहा गया है कि वो 21 फरवरी 2024 तक शेष बारह लाख पैंतीस हजार दो सौ सड़सठ स्मार्टफोन की आपूर्ति कर दे। जल्द खत्म हो सकता है यूपीपीईटी रिजल्ट का इंतजार। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2023 रिजल्ट के इंतजार में करीब 20 लाख अभ्यर्थी बैठे हैं। उम्मीद है कि एक सप्ताह के अंदर ही इन अभ्यर्थियों का इंतजार खत्म होगा और पीईटी के नतीजे आयोग की वेबसाइट upsssc.gov.in पर जारी होंगे। पीईटी 2023 में सफल अभ्यर्थी राज्य सरकार के विभिन्न विभागों में अगले एक साल तक निकलने वाले ग्रुप सी के पदों पर आवेदन करने के पात्र होंगे। मथुरा शाही ईदगाह सर्वे पर रोक से सुप्रीम कोर्ट का इनकार, मुस्लिम पक्ष को झटका, 9 जनवरी को अगली सुनवाई। मथुरा के शाही ईदगाह मामले में सुप्रीम कोर्ट से मुस्लिम पक्ष को कोई राहत नहीं मिली। अधिवक्ता सर्वे को लेकर इलाहाबाद हाईकोर्ट के फैसले को बरकरार रखा है। अगली सुनवाई 9 जनवरी को होगी। बता दें कि कल इलाहाबाद हाईकोर्ट ने मथुरा स्थित श्रीकृष्ण जन्मभूमि शाही ईदगाह परिसर का अधिवक्ता आयुक्त से सर्वे कराए जाने की मांग से जुड़ी अर्जी मंजूर कर ली थी। यूपी के आठ जिलों में होगा एक लाख करोड़ का निवेश, सबसे ज्यादा सोनभद्र में। नोएडा के बाद धरातल पर उतरने जा रहा सबसे ज्यादा निवेश सोनभद्र में होने वाला है। यूपी ग्लोबल इन्वेस्टर समिट के दौरान देश विदेश के औद्योगिक समूहों की ओर से मिले 40 लाख करोड़ के निवेश प्रस्ताव को योगी सरकार धरातल पर उतारने की तैयारी में जोर शोर से जुटी है। इसमें सोनभद्र समेत आठ आकांक्षात्मक जिले भी निवेश की राह पर आगे हैं। नई टीजीटी पीजीटी भर्ती 102 साल पुराने नियम से ही करेगा नया आयोग। पांच साल के कवायद के बाद उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग अधिनियम 2023 के लिए नियमावली तो जारी हो गई, लेकिन शिक्षकों की भर्ती के विवादित नियम में संशोधन नहीं हो सका। ऐसे में नए आयोग की ओर से भविष्य में होने वाली भर्ती में विवाद की आशंका से इनकार नहीं किया जा सकता। जारी नियमावली में सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में प्रशिक्षित स्नातक और प्रवक्ता में भर्ती का आधार इंटरमीडिएट शिक्षा अधिनियम 1921 ही माना गया है, जो अपडेट नहीं है। वंदे भारत के साथ काशी तमिल संगमम ट्रेन की भी सौगात देंगे पीएम मोदी, यात्रा होगी आसान। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस बार के दो दिवसीय प्रवास के दौरान तीन ट्रेन को हरी झंडी दिखाएंगे। इसमें वाराणसी नई दिल्ली Vande Bharat Express, काशी तमिल संगमम एक्सप्रेस और इंदारा दोहरीघाट मेमू ट्रेन शामिल हैं। संगमम एक्सप्रेस ट्रेन की घोषणा पिछले वर्ष दिसंबर में पहले काशी तमिल संगमम में आए रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने की थी।
रिशा में बनेगा थाना, कुछ जगहों पर चौकियां, जमीन तलाशने के निर्देश। बरेली में विकास भवन सभागार में डीएम रविंद्र कुमार की अध्यक्षता में कानून व्यवस्था के संबंध में बैठक हुई। एसएसपी घुले सुशील चंद्र ने कुछ थानों के निर्माण के लिए जमीन की मांग की। इस पर डीएम ने संबंधित अफसरों को निर्देश दिए कि पुलिस विभाग को जमीन उपलब्ध कराई जाए। एसएसपी ने कहा कि रिछा चौकी को थाना बनाना है, लेकिन जमीन उपलब्ध न होने के चलते शासन को प्रस्ताव नहीं भेज पा रही। रामलला की नगरी में बनेगी भारत की सबसे बड़ी मस्जिद, रखी जाएगी दुनिया की सबसे बड़ी कुरान। अयोध्या में बन रहे भव्य राम मंदिर के साथ ही करीब 25 किलोमीटर दूर मस्जिद भी बनाई जाएगी। इस मस्जिद की बुनियाद मक्के के पवित्र काबा में नमाज पढ़ाने वाले इमाम हरम रखेंगे। इस मस्जिद का नाम मस्जिद मोहम्मद बिन अब्दुल्ला रखा गया है। पिछले अक्टूबर में मुंबई में हुई एक बैठक में मस्जिद का नाम मस्जिद मोहम्मद बिन अब्दुल्ला रखने की बात तय हुई थी। इको टूरिज्म की थीम पर वन विभाग मनाएगा गोरखपुर महोत्सव, जुटेंगे दिग्गज। इको टूरिज्म की थीम पर होने जा रहे गोरखपुर महोत्सव 2024 में वन्यजीव और पर्यावरण की ओर से महानगर वासियों का ध्यान खींचा जाएगा। वन और पर्यावरण संरक्षण के लिए जहां नुक्कड़ नाटक के जरिए स्थानीय कलाकार लोगों को जागरूक करेंगे, वहीं गोरखपुर वन प्रभाग, चिड़ियाघर और हेरिटेज फाउंडेशन ट्रस्ट संयुक्त रूप से eco tourism, wild life, environment and climate change पर आधारित फिल्मोत्सव फिल्म फॉर ह्यूमैनिटी आयोजित करेंगी। uttar pradesh में अवैध कब्जा करने वालों पर होगा तगड़ा एक्शन, तहसीलों में बनाई गई टास्क फोर्स। लखनऊ में अवैध कब्जों पर कार्रवाई के लिए डीएम ने तहसीलों में टास्क फोर्स बना दी। ये कलेक्ट्रेट कंट्रोल रूम पर आने वाली शिकायतों पर कार्रवाई करेगी। टास्क फोर्स सक्रिय कर दी गई। दूसरे दिन कंट्रोल रूम में अवैध कब्जों की इकतीस शिकायतें आई। डीएम सूर्यपाल गंगवार ने कलेक्ट्रेट में कंट्रोल रूम बनाया है। डबल इंजन की सरकारी में हर नागरिक अपने को सुरक्षित महसूस कर रहा, वाराणसी में बोले योगी। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि साढ़े नौ वर्षों में दुनिया के अंदर भारत को सम्मान मिल रहा है तो देश में विकास की बड़ी बड़ी परियोजनाएं चल रही हैं। बिना भेदभाव के गरीब कल्याण योजना का लाभ मिल रहा है। डबल इंजन सरकार में हर नागरिक अपने को सुरक्षित महसूस कर रहा है। वैश्विक मंच पर सम्मान और देश में सुशासन का वातावरण है। लखनऊ से आगरा तक बढ़ी धुंध और गलन। यूपी में ठंडी बढ़ती जा रही है। न्यूनतम तापमान में लगातार गिरावट हो रहा है। लखनऊ से लेकर आगरा, मेरठ, गोरखपुर, वाराणसी, प्रयागराज तक हर जगह रात में गलन और कोहरा बढ़ता जा रहा है। लखनऊ में कोहरे से रात के पारे में एक डिग्री की मामूली वृद्धि हुई। मौसम विभाग के अनुसार 24 घंटों में बदलाव के संकेत नहीं हैं। इस बीच प्रदेश के कई हिस्सों में वायु प्रदूषण की स्थिति भी बनी हुई है।
प्रयागराज माघ मेले में एआई की एंट्री, सीसीटीवी वीडियो के आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एनालिसिस से पुलिस करेगी ये काम। प्रयागराज में माघ मेला 2024 को लेकर तैयारी शुरू हो गई है। चौवन दिवसीय इस मेले में देश दुनिया से करोड़ों लोग आएंगे। इसे लेकर योगी सरकार सुरक्षा भी सुनिश्चित करने में जुट गई है। इस बार के माघ मेले हाईटेक सिक्योरिटी की व्यवस्था रहेगी। दरअसल इस बार माघ मेले में एआई की भी एंट्री हो गई है। पुलिस सीसीटीवी के आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एनालिसिस से काम करेगी। रेलवे के सौ फीसद विद्युतीकरण पर तीन हजार करोड़ यूनिट बिजली की जरूरत होगी। ब्रॉडगेज लाइंस के 100 प्रतिशत विद्युतीकरण के बाद रेलवे को लगभग 3000 करोड़ यूनिट की बिजली की जरूरत होगी। रेलवे अपनी वर्तमान और भविष्य की जरूरतों के लिए लगातार विभिन्न स्रोतों से नवीकरणीय ऊर्जा खरीद रहा है। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने लोकसभा में भाजपा सांसद राजेश चुड़ासमा के सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी। कैसे बढ़ेगा केंद्रीय कर्मचारियों का महंगाई भत्ता? केंद्रीय कर्मचारियों को बड़ा झटका लग सकता है। दरअसल लेबर ब्यूरो की वेबसाइट पर जनवरी में बढ़ने वाले महंगाई भत्ते की कैलकुलेशन करने वाले डेटा अभी तक अपडेट नहीं हुए। अप्रैल 2023 के बाद से इसमें कोई बदलाव नहीं किया गया। केंद्रीय कर्मचारियों का महंगाई भत्ता जनवरी में बढ़ना है, लेकिन लेबर ब्यूरो की शीट से डेटा गायब होने से अब की बार कितना महंगाई भत्ता बढ़ेगा, ये कहना मुश्किल है। न्यूयॉर्क में खेला जाएगा 2024 टी ट्वेंटी डब्ल्यूसी में भारत पाक मैच। अगले साल होने वाले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भारत और पाक के बीच मैच अमेरिका के न्यूयॉर्क में खेला जा सकता है। एक अमेरिकी मीडिया में छपी रिपोर्ट के मुताबिक आईसीसी और न्यूयॉर्क की लोकल कमेटी के बीच बैठक में इस पर मुहर लग सकती है। न्यूयॉर्क के बाहरी इलाके में वर्ल्ड कप की मेजबानी के लिए अस्थायी स्टेडियम तैयार किया जा रहा है। सिंचाई जल संसाधन और कृषि विभाग में आई बम्पर वैकेंसी। उत्तर प्रदेश सरकार ने खाली पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया को शुरू कर दिया है। इसी क्रम में सिंचाई और जल संसाधन और कृषि विभाग की ओर से रिक्ति की अनुशंसा भेजी गई। इसके आधार पर उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग सिंचाई और जल संसाधन और कृषि विभाग में नक्शा नवीस और मानचित्रक पद पर दो सौ तिरासी भर्तियां करेगा। आयोग ने भर्ती का विज्ञापन जारी कर दिया है। पीसीएस ज्योति मौर्य पर गिरी गाज, बरेली से तबादला, लखनऊ में दी गई तैनाती। होमगार्ड मनीष दुबे से दोस्ती को लेकर चर्चित रही पीसीएस ज्योति मौर्य पर शासन स्तर से गाज गिर गई। किसानों की शिकायत के बाद शासन ने एसडीएम ज्योति मौर्य का बरेली से तबादला करा दिया है। उन्हें लखनऊ मुख्यालय से संबद्ध किया गया। ज्योति मौर्य बरेली जिले के सेमीखेड़ा चीनी मिल में जीएम थी। उनके स्थान पर अब सदाब असलम को जीएम बनाया गया है। तो ये थी आज की 25 फटाफट बड़ी खबरें। अगर आपको न्यूज पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।